Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। काफ़ी लोगों का मेरे पास आ रहा था GOSSNER COLLEGE RANCHI से कमेंट की यहाँ पर क्या हम direct admission ले सकते हैं और जो है क्या यहाँ पर जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं दे पाए तो क्या फिर भी सिलेक्शन हो जाएगा, तो सब कुछ बतलाऊंगा। और इससे पहले मैंने यहाँ एडमिशन जो नोटिस आई थी direct admission का उसे डिस्कस करा था, हो सकता है आप लोगों ने नहीं देखा। चलिए फिर से बतलाता हूँ आपको और सारे डाउट यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले जो है हमें नोटिस यहाँ पर जाके ओपन करनी है। एडमिशन नोटिस 2021 आई थी सबसे पहले, इसमें बात बतलाया गया था आपको जो है यहाँ पर कि जो है आपकी एडमिशन कैसे होगी, ऑफलाइन होगी कि ऑनलाइन। तो यहाँ पर सबसे पहले नोटिस आप पढ़ेंगे तो बोला गया है ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों आप एडमिशन ले सकते हैं यहाँ पर। और जो है यहाँ पर बाकी सारे कोर्सेज़ की यहाँ पर जो है बातें आपको बतला दी गई, इंटरमीडिएट से लेकर जो है ग्रेजुएशन, वोकेशनल कोर्सेज सबकी। और जो है आप देखेंगे यहाँ पर क्या बातें आपको बतलाई गई है। बोला गया है जिनकी कट ऑफ लिस्ट आ गई है वो जाकर डायरेक्टली एडमिशन ले सकते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन। उसके बाद आपको कुछ यहाँ वोकेशनल कोर्सेज देखने को मिलेंगे, mass communication and video production. इनमें जो है अगर आपने फॉर्म फिलअप करा आप जो है एडमिशन ले सकते हैं। लेफ्ट साइड में देखिए जितने कोर्सेज हैं, B anthropology, philosophy, psychology, Sanskrit, Bengali, Urdu, botany, geology, सब में direct admission होगा, यानी 100% जो है सेलेक्ट हो गए जितने लोगों ने अप्लाई करा था। यहाँ जाइए एडमिशन आप ले लीजिए। और जो है इन केस अगर आपने यहाँ पर जो है फॉर्म नहीं भरा था, लेना चाहते हैं तो जाकर अथॉरिटी से बात कीजिए, इन सब्जेक्ट में आपका एडमिशन हो जाएगा। ठीक है, बात करें यहाँ पर जो है आप कैसे एडमिशन लेना है, तो देखिए यहाँ पर आपको दोनों सुविधा दी गई हैं, ऑनलाइन भी एडमिशन करा सकते हैं, ऑफलाइन भी एडमिशन करा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अब जो है किसी का कमेंट आया था कि जो है हम लोग ऑफलाइन, ऑफलाइन हमने एडमिशन कराया यहाँ पर, तो क्या यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा? तो ऐसे में जी नहीं, आपको अपलोड नहीं करना। आपने ऑफलाइन एडमिशन करा लिया, आपका एडमिशन हो गया। जो ऑनलाइन करेंगे उन्हें जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। अब जो है हमारे जो है राइट साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है क्या, list courses programme in which selection will be made after entrance test. यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन हुआ होगा कुछ कोर्सेज का और यहाँ पर लिस्ट आएगी कौन सेलेक्टेड है कौन नहीं। फिर जो है कुछ आपको कोर्सेज यहाँ पर देखने को मिलेंगे जिनकी यहाँ पर लिस्ट आएगी। आप जो आप सोच रहे हो क्या यहाँ पर डायरेक्टली एडमिशन नहीं ले सकते, यहाँ पर जो मैंने लिस्ट देखा यहाँ पर आप डायरेक्टली एडमिशन ले सकते हैं, पर जो है पहले लिस्ट आने का आपको इंतज़ार करना होगा तभी जाकर आप ले सकते हैं। कैसे नोटिस आएगी तो देखिए यहाँ पर जो है नोटिस आई हुई है, आप देख रहे हैं बीएससी केमिस्ट्री की नोटिस है, बीकॉम के अकाउंट्स की नोटिस है, बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स की नोटिस है। तो इन्हें जो है आपको दिखा देता हूँ एक एग्जांपल यहाँ पर कैसे है, और उसके बाद जो है आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखिए बुलाया गया है कहाँ, 70% से एबव वालों को यहाँ पर बुलाया गया है एडमिशन के लिए। तो जिसने 70% से पास करा वो जो है यहाँ पर एडमिशन जाकर ले सकते हैं। और जो है ये एडमिशन ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों हो रही है, ठीक है। और एडमिशन की आपको डेट बता दी गई है, यानी फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, जो राइट साइड में थे उनका जो है यहाँ पर सेलेक्टेड नहीं हुए, सेलेक्टेड लिस्ट के लिए आपके पास मिनिमम परसेंटेज होने चाहिए, उसके बाद जो है आप एडमिशन जाकर ले सकते हैं। एडमिशन प्रोसेस आपको पता होगा, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों एडमिशन हो रही है, जाकर आपको वेरीफाई कराना है, ठीक है। और जो है यहाँ पर देखिए क्या बोला गया है, All the student who have applied admission application for the economics honors semester 1 season 2021 से लेकर 2024 in Gossner College and passed overall 70 and the above in class 12th are directed to verify their document in the college economics department for online offline admission for the same। तो यहाँ पर बोल दिया गया है वेरीफाई कराना होगा ऑनलाइन ऑफलाइन एडमिशन के लिए। तो वेरिफिकेशन में यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों वेरीफाई वेरिफिकेशन होता है। अगर ऑनलाइन लेना चाहते हैं अपलोड करना होगा डॉक्यूमेंट, ऑफलाइन लेना चाहते हैं इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट विजिट कर दीजिएगा। फिर आपको कुछ यहाँ पर बताया गया है सर्टिफिकेट के नेम जो आपको लेकर जाना है, जो आके आप पढ़ लीजिए। Online application form, guardian declaration form जो कि साइट में अवेलेबल है, डाउनलोड करके फिलअप कर लीजिएगा। C L C original, character certificate original, xerox xerox of marksheet आपकी चाहिए ट्वेल्थ की, फिर जेरोक्स ऑफ एडमिट कार्ड आपकी चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट अगर है तो लेकर आइए, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट अगर है तो लेकर आइए, ठीक है। टाइमिंग बता दी गई है साढ़े दस से दो बजे तक आपका एडमिशन होगा और जो है एडमिशन की डेट बता दी गई है। तो ये बातें आपको बताई गई है। तो देखिए अब जो है डायरेक्टली जो है जितने यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर राइट साइड में जितने नाम लिए थे मैंने, वहाँ पर जो है आपका यहाँ पर लिस्ट आएगा, ठीक है। उस पर आपको एक परसेंटेज बताई जाएगी, आप किसी का भी देख लीजिए, यहाँ पर आपको परसेंटेज बताई गई है, तब जाकर आप एडमिशन ले पाएंगे। यहाँ पर अगर देखें तो बोला गया है, देखिए कैंडिडेट अगर पास है प्लस टू फोर्टी फाइव परसेंट से तो आप जाकर यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ सिंपल ये जान लीजिए, यहाँ पर आपको लिस्ट आएगी, उसमें परसेंटेज बताई जाएगी, तब जाकर आपको लेना है एडमिशन। और जिनका यहाँ पर जो है लेफ्ट साइड में था, जितने सब्जेक्ट मैंने गिनाए, उनका जो है यहाँ पर direct admission होगा। तो लिस्ट आप अच्छे से देखिएगा, वहाँ इन्फॉर्मेशन दे दी गई है कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन होगा, और जो है आपको सारे सर्टिफिकेट बतला दिए गए हैं। तो होप आपको समझ में आ गया हो यहाँ पर, और जो है कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। यहाँ बतला दूँ फिर से, कुछ सब्जेक्ट का यहाँ डायरेक्टली हो रहा है, कुछ का यहाँ पर लिस्ट आएगा और उसके बाद एडमिशन होगा, जिसमें आपको मार्क्स बताए गए हैं। जैसे यहाँ मैंने अभी दिखाया इकोनॉमिक्स का, इकोनॉमिक्स में जो फर्स्ट लिस्ट थी उसकी 70 कट ऑफ है यहाँ, और 70 से अबव वालों का एडमिशन हो रहा है। तो होप आपको समझ में आ गया हो। Thanks for watching, best of luck.